रिजर्व बैंक ने महंगाई और ग्रोथ को लेकर जो अनुमान लगाया है उसके लिए कच्चे तेल का औसत भाव 105 डॉलर प्रति बैरल रखा है। फिलहाल विदेशी बाजार में ब्रेंट क्रूड का भाव घटकर चौरानवे डॉलर के करीब आ गया है। रिजर्व बैंक ने सामान्य मानसून मानते हुए महंगाई और ग्रोथ का आकलन किया है। सर, यहाँ पर कच्चे तेल के अगर हम बात करें तो रिजर्व बैंक ने जितने आकलन किए वो 105 डॉलर के आसपास किए कि औसत इतना भाव तो रहेगा पूरे साल। अभी भाव चौरानवे डॉलर है। क्या आपको लगता है कि ये आकलन राहत दे सकता है? क्योंकि अगर कीमतें और नीचे टूटती हैं, गिरती हैं, हम देख रहे हैं कि 90 तक के नीचे डब्ल्यू टी आई क्रूड चला गया है, ब्रेंट पे भी दबाव बना हुआ है, ये आकलन आपको कितना पुख्ता लगता है?
दो चीज़ें इसके भीतर से निकल के आती हैं। डब्ल्यू टी आई और ब्रेंट के आ, के पर, आ, के जो अप्रोचेस हैं वो थोड़े अलग अलग डाइवर्ज होते दिख रहे हैं। डब्ल्यू टी आई मूलतः अमेरिका में इन्वेंट्रीज की स्थितियों से बाकी चीज़ों से ड्राइव होता है, तो डब्ल्यू टी आई पर शॉर्ट सेलर या मंदड़ियों का दबाव काफ़ी ज़्यादा दिख रहा है। उसकी तुलना में ब्रेंट की स्थिति थोड़ी सी हायर साइड में में बनी हुई है। अगर आप अंतर्राष्ट्रीय बाजार में उत्पादन और बाजार के चार्ट या जो फॉरवर्ड के सौदे उनसे बाहर निकलें और उत्पादन और और सप्लाई की के आंकड़ों को देखें तो इस क्वार्टर में पूरी दुनिया में कच्चे तेल की मांग में करीब एक लाख बैरल पर डे की कमी होने की संभावना है। ये कमी होने की संभावना इसलिए क्योंकि कई जगह उत्पादन में अर्थव्यवस्थाएं मंदी के दौर में खिसक रही हैं और कई जगह कारोबार सुस्त पड़ रहे हैं।
ओके।
और यही वजह थी कि तमाम दबावों के बावजूद भी ओपेक देशों ने अपने उत्पादन में कोई बड़ी बढ़ोतरी नहीं की। यहाँ एक रिस्क ये है कि अगर कच्चे तेल की कीमत लंबे समय के लिए, थोड़े दो तीन दिनों के लिए नब्बे डॉलर के नीचे जाती है, ब्रेंट की कीमत नीचे जाती तो तो अलग बात है, लेकिन अगर अभी भी ब्रेंट की बास्केट जो है वो सौ डॉलर के आसपास बनी हुई है, जो ब्रेंट बास्केट हम कहते हैं, जिसमें सारे दुनिया ब्रेंट सारे ओपेक देशों के अधिकांश देशों की कीमतें उसमें शामिल होती हैं, कुछ की सौ से ऊपर और कुछ की सौ से नीचे हैं। ये बास्केट अभी सौ के आसपास बनी हुई है। अगर आ, मंदी का दबाव दुनिया की अर्थव्यवस्थाओं पर और ज़्यादा गहराता है, खासतौर से चाइना की मंदी आ, और चीन में तनाव, चीन और ताइवान में तनाव के कारण, तो ओपेक अपने वादे से मुकर सकता है। हम वैसे भी ये देख रहे हैं कि ओपेक देशों ने अपने उत्पादन बढ़ाने के कोटे को या जो कमिटमेंट है उसको पूरा नहीं किया है। सऊदी अरब और अमीरात को छोड़कर बाकी ओपेक देशों में के पास ना तो क्षमता है तत्काल उत्पादन बढ़ाने की और ना उन्हें बाजार में ऐसी परिस्थितियां दिख रही हैं जिससे वो उत्पादन बढ़ा सकें। तो कच्चे तेल की कीमत रिजर्व बैंक का यह आकलन लगभग जस्टिफाइड है कि भारत के लिए कच्चे तेल की कीमत औसतन एक सौ पाँच डॉलर के आसपास रहेगी मध्यम अवधि में, और रोज की कीमतों से ज़्यादा महत्वपूर्ण है कि सारी कीमतें एडवांस और फॉरवर्ड सौदों के आधार पर होती हैं। तो रिजर्व बैंक मानकर चल रहा है और रिजर्व बैंक के आकलन में एक सौ पाँच डॉलर का जो हिस्सा है वो आ, वो वो लगभग अभी फ़िलहाल जो रुख है उसके हिसाब से दिखता है। तो कच्चे तेल की कीमत नब्बे से 105 के बीच में, ब्रेंट ब्रेंट की कीमत पचानवे से 105 के बीच में मूव करती रहेगी।
चल सकते हैं,
अगला महत्वपूर्ण कदम जो हमें क्रूड की कीमतों की दृष्टि से बाजार में दिखाई देगा वो ये दिखाई देगा कि क्या सऊदी अरब, जिसने बार बार इस बात के संकेत दिए हैं, वो इस कीमत में गिरावट के बाद अपने कच्चे तेल की कीमत में, क्रूड की कीमत में बढ़ोतरी करता है, बढ़ोतरी करता है या नहीं करता।
बढ़ोतरी करता है या नहीं करता है?
ये अगला ट्रिगर है महत्वपूर्ण जिस पर हमारी निगाह रहेगी।
सर एक टेक आपका गोल्ड पर और, क्योंकि सोने की कीमतों में उछाल देखने को मिला है। विदेशी बाजार में सोने का भाव 1811 डॉलर प्रति औंस के करीब पहुंच गया। ये एक महीने में सबसे ऊपरी स्तर है। गोल्ड में अचानक उछाल आना, तेल की बात हो गई, रुपए की बात हो गई, गोल्ड में अचानक उछाल क्यों है?
गोल्ड को दुनिया की सबसे बुरी खबर का फ़ायदा मिल रहा है मंदी का, क्योंकि आमतौर पर गोल्ड को को मदद मिल रही है बढ़ती मंदी की संभावनाओं की। और अगर मंदी की संभावनाएं बढ़ती हैं, जो कि हमें बैंक ऑफ इंग्लैंड ने कल ब्याज दरों में बढ़ोतरी की और और ये भी कहा कि यूरोप में मंदी लंबी चल सकती है, कम से कम ब्रिटेन में मंदी लंबी चल सकती है, इन्फ्लेशन अक्टूबर नवंबर के बाद पीक आउट होगी लेकिन अगले साल भी बढ़ती रहेगी।
की है बिल्कुल
तो यूरोप की एक महत्वपूर्ण अर्थव्यवस्था ने मंदी लंबी चलने की संभावना जाहिर कर दी है। बाकी यूरोपियन अर्थव्यवस्थाओं से भी आकलन आ रहे हैं। अमेरिका में मंदी तकनीकी तौर पर आ गई या नहीं आ गई है, बहसें पैरेलली जारी हैं। जैसे जैसे हमने पिछले तीन चार दिन में शुभम डॉलर इंडेक्स पर, पर दबाव देखा है और जैसे ही डॉलर इंडेक्स गिरना शुरू हुआ वैसे ही हमने गोल्ड की कीमतों में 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 तेजी देखी और उसके साथ हमें मंदी का असर गोल्ड की कीमतों पर दिखाई दिया।
तेजी देगी।
पर गोल्ड भी इस बार पिछले आ, आ, कई महीनों से या तो दबाव में है या काफ़ी वोलेटाइल है। तो अभी गोल्ड का इसका की का अगला रुख निवेश की दृष्टि से क्या होगा, इस पे हमें करीब से नज़र रखनी होगी, क्योंकि सितंबर की फेड की बैठक के बाद आमतौर पर एक चक्र पूरा हो जाएगा पूरी दुनिया में ब्याज दरों में बढ़ोतरी का, और तब तक हम ये भी जान पाएंगे कि मंदी की आशंका, मंदी की संभावना दुनिया के अलग-अलग प्रमुख अर्थव्यवस्थाओं में कितनी गहरी है और वो कितनी लंबी चल सकती है। वहां से फिर सोने की शायद अगली उड़ान या अगली दिशा तय होगी।